गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप लोग अच्छे होंगे। आज आपकी worksheet नंबर ट्वेंटी नाइन आई है, इसे अच्छे से लेबल कर लीजिए, डेट डाल दीजिए, क्लास सब्जेक्ट अपना नाम, अपने टीचर का नाम लिख लीजिए। प्यारे बच्चों, आज हम लोग पढ़ने वाले हैं भारतीय संविधान के मुख्य लक्षण फोर, ठीक है। तो इसमें देखिए आज हम लोग क्या जानेंगे, धर्मनिरपेक्षता के बारे में जानेंगे बेटा। तो धर्मनिरपेक्षता क्या होती है, तो यहाँ देखिए लिखा हुआ है धर्मनिरपेक्ष राज्य वह होता है जिनमें राज्य अधिकृत रूप से किसी भी धर्म को राजकीय धर्म के रूप में बढ़ावा नहीं देता। यानी कि कोई राज्य ऐसा नहीं करेगा कि भाई ये धर्म जो है आ, मतलब ये राज्य हिंदू धर्म का है, ये राज्य मुसलमान धर्म का है, ये राज्य ईसाई धर्म का है, ऐसा कोई राज्य नहीं करेगा। वहाँ के सभी नागरिक बराबर होंगे। नागरिकों को किसी भी धर्म को मानने की पूर्ण स्वतंत्र पूरी स्वतंत्रता होती है। यानी कि उनसे ये नहीं कहा जाएगा कि अगर आपको दिल्ली में रहना है तो आपको हिंदू मज़हब को मानना होगा, या अगर आपको मान लीजिए यूपी में रहना है तो आपको बुद्धिस्ट धर्म को मानना होगा, या अगर आपको बिहार में जाना है तो आपको क्रिश्चियन धर्म को मानना होगा। ऐसा कुछ नहीं होने वाला, ठीक है। आप अपने किसी भी धर्म के साथ किसी भी राज्य में भारत के रह सकते हैं, उसे क्या कहते हैं, धर्मनिरपेक्षता कहते हैं। सरकार सभी धार्मिक <coughs> सॉरी धार्मिक मान्यताओं और आचरणों को समान सम्मान देती है। यानी कि धार्मिक मान्यताएँ हों, आपकी क्या अपने रूल्स हैं, आपके धर्म ने क्या आपको सिखाया है, कौन-कौन सी चीज़ें जो आप अपने धर्म की फॉलो करना चाह रहे हैं, उन सबको बराबर समानता मिलती है। ऐसा नहीं है कि आप ये नहीं करेंगे और ये आप कर सकते हैं, ठीक है। अब हम इस बात को समझ सकते हैं कि कभी-कभी देश का इतिहास ये तय कर देता है कि देश का संविधान कैसा होगा। संविधान उन आदर्शों को तय करने में एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है जिन्हें हम अपने देश और अपने प्रतिनिधियों के ज़रिए साकार करना चाहते हैं। आई बात समझ में कि जो हमारे देश का इतिहास रहा होता है, किस परेशानी से हम गुजरे हैं या कैसे रहे हैं, तो वही चीज़ हमें सिखा देता है। क्या सिखा देता है कि हमारा आने वाला कल कैसा होगा, ठीक है। और संविधान जो है उन्हीं सब चीज़ों को तय करता है, उन सबको बनाने में एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है, जिसे हम या तो अपने प्रतिनिधि के द्वारा करना चाहते हैं या अपने आप करना चाहते हैं, है ना। हालांकि भारतीय संविधान एक लचीला संविधान है। लचीले का मतलब क्या होता है बेटा, फ्लेक्सिबल। फ्लेक्सिबल मतलब कि उसमें इतनी छूट है कि जब आपको जिस चीज़ की आवश्यकता पड़े उसके हिसाब से आप उसमें चेंजेस ला सकते हैं। आपने सुना होगा ना कि संविधान में थोड़ा सा संशोधन किया गया है। संशोधन का मतलब क्या होता है? संशोधन का मतलब ही यही होता है कि जब हमें किसी चीज़ की आवश्यकता पड़ती है तो उसके अनुसार जो आपके आर्टिकल्स हैं, जो आपके अनुच्छेद हैं, उनमें थोड़ी सी हम तब्दीली ले आते हैं। राजनीति की नई चुनौतियों को अपनाने के लिए इसमें कई संशोधन किए गए हैं और ये हकीकत है, आज तक किए भी गए हैं बहुत सारे संशोधन, है ना। अक्सर संविधान में बड़े बदलाव का महत्व दे मतलब देश का मूल स्वरूप में बदलाव होता है, यानी कि अगर कोई संशोधन छोटे लेवल पर होता है तब तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन अगर संशोधन बड़े लेवल पर होता है तो उसका इनडायरेक्टली हमारे पूरे देश पे भी उसका असर पड़ता है। यहाँ देखिए लिखा है, उपयुक्त तस्वीर में 24 जनवरी 1950 को संविधान सभा के विभिन्न सदस्य अपनी आखिरी बैठक में संविधान की एक प्रति पर हस्ताक्षर कर रहे हैं। ठीक है, यहाँ पे सब आपको दिख रहे हैं, संविधान सभा के जितने भी लोग हैं सब लोग उस पर हस्ताक्षर कर रहे हैं। बाएं से सबसे पहले वाले चित्र में प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू दस्तखत कर रहे हैं, ये देखिए इसमें। दूसरे चित्र में संविधान सभा के अध्यक्ष डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद हैं, ये देखिए, ये संविधान सभा के अध्यक्ष थे। तीसरे चित्र में दाएं से बाएं क्रम में ये लोग दिखाई दे रहे हैं, जिसमें श्री जयराम दास, ठीक है, दौलत राम थे जो कि खाद्य एवं कृषि मंत्री बने थे, राजकुमारी अमृत कौर थी, ठीक है, जो स्वास्थ्य मंत्री बनी थी। उसके बाद डॉक्टर जॉन माइथल थे जो वित्त मंत्री थे। इसके बाद आपके सरदार वल्लभ भाई पटेल हैं जो कि उप प्रधानमंत्री और गृह मंत्री थे, तथा उनके पीछे श्री जगजीवन राम जो कि श्रम मंत्री हैं वो खड़े हैं। देख पा रहे हैं आप सबको, यहाँ देखिए, ठीक है। अब चलिए आगे चलते हैं। तो यहाँ आपको दिखा दिया गया है कि कौन क्या कर रहा है। यहाँ देखिए लिखा है क्रियाकलाप। इन मुख्य लक्षणों के अलावा संविधान में मौलिक कर्तव्यों का भी उल्लेख किया गया है। ग्यारह मौलिक कर्तव्यों में से प्रति एक से संबंधित रेखाचित्र तस्वीर बनाइए और उन पर कविताएं या गीत लिखिए और कक्षा में चर्चा कीजिए। ठीक है, तो बेटिया संविधान में जहाँ हमको आपके छः मौलिक अधिकार दिए गए हैं, उसी के साथ साथ हमारे ग्यारह मौलिक कर्तव्य भी हैं, है ना। उनमें से प्रति एक से संबंधित रेखा चित्र बनाएं या आप कोई चित्र बनाएं, कोई तस्वीर बनाएं, ठीक है। तो आपको तस्वीर वगैरह में इन्हें दर्शाना है, ठीक है, या फिर उनके ऊपर आप कविता भी लिख सकते हैं और इसके ऊपर क्लास में चर्चा कर सकते हैं। ठीक, चलिए तो हम लोग इसका आंसर देख लेते हैं जल्दी से फटाफट।
देखिए बच्चों, जो आपके ग्यारह मौलिक कर्तव्य हैं वो यहाँ पे मैंने आपको दे दिए हैं। अब आप इन्हें देख के चाहे ड्राइंग बना लें, चाहे इसको लिख लें, चाहे इसका चार्ट बना लें, जैसा आपको पसंद आए आप वो कर सकते हैं। यहाँ देखिए सबसे पहला लिखा है संविधान का पालन करें और राष्ट्रीय ध्वज और राष्ट्रीय गान का सम्मान करें। सबसे पहला कर्तव्य हमारा यही है कि हम अपने देश के प्रति वफादार रहें, अपने देश के झंडे का, अपने राष्ट्रीय गान का पालन करें, आदर करें, सम्मान करें। स्वतंत्रता संग्राम के आदर्श का पालन करें, यानी कि जो स्वतंत्रता संग्राम बना है उसके आदर्शों का पालन करें। भारत की सुप्रभुता और अखंडता की रक्षा करें, यानी अपने देश की रक्षा करें, देश की रक्षा करें और बुलाए जाने पर राष्ट्रीय सेवा प्रदान करें। यानी अगर कभी हमारा देश किसी तरह की मुश्किल में आता है तो उसके लिए अगर हमें बुलाया बुलाया जा रहा है तो ये नहीं कि हम अपनी जान को देखें या अपने आप की अपनी रक्षा करें, नहीं, पहला कर्तव्य होगा हमारा कि हम अपने देश की रक्षा करें। ठीक है, आम भाईचारे की भावना को बनाए रखें। मिश्रित संस्कृति है क्योंकि हमारे देश में, तो उसका संरक्षण करें। ऐसा नहीं हो कि हम सिर्फ सोचें कि हम अपने ही संस्कृति को बचा रहे हैं और बाकियों को दबाएं कुचलाएं, ऐसा नहीं करना है हमें। प्राकृतिक पर्यावरण का भी संरक्षण करना है, वैज्ञानिक सोच को विकसित करना है, सार्वजनिक संपत्ति की सुरक्षा करना है। ये नहीं कि भाई पार्क तो हमारा है नहीं, यहाँ के पेड़ वेड़ नोच देते हैं और डेस्क वेस्क तोड़ देते हैं, बेंचेस जो पड़ी हैं उनको तोड़ देते हैं, ऐसा नहीं करना है। जो कि जो भी चीज़ें सार्वजनिक हैं जिस पे सबका अधिकार है उसकी हमें हिफाजत करनी है। उत्कृष्टता के लिए प्रयास करना है, आगे बढ़ना है, मेहनत करनी है। सभी माता पिता अभिभावकों का कर्तव्य है कि वो छः से चौदह साल के आयु के बच्चों को स्कूल भेजें। आपको पता है आरटीई के तहत सबको ये फ्री शिक्षा दी गई है छः से चौदह वर्ष के लिए, है ना। तो ये सब आप लोग कर सकते हैं। ये आपके ग्यारह आपके मौलिक कर्तव्य हैं जो आपको करना है। जैसे मौलिक अधिकार आपके लिए होते हैं, मौलिक अधिकार आपको <coughs> सॉरी, तो इसे आप लोग कर सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब देखिए यहाँ पे आपको दूसरा दिया गया है, निम्नलिखित में से निम्नलिखित स्थितियों में किस मौलिक अधिकार का हनन हो रहा है। तो अब आपको बताना है कि कहाँ पे कौन सी स्थिति है जिसमें कौन से मौलिक अधिकार का हनन हो रहा है। पहले आप मुझे ये बताइए कि हमारे छः मौलिक अधिकार कौन-कौन से हैं, जल्दी से मुझे कमेंट्स करके बताइए। उसके बाद देखते हैं कि आपको याद भी है या नहीं। तो चलिए यहाँ लिखा है, यदि तेरह साल का एक बच्चा कालीन के कारखाने में मजदूरी करता है तो क्या हो रहा है, उसका शोषण हो रहा है, है ना। तो ये कौन सा अधिकार हो गया कि भैया उसका जो शोषण के विरुद्ध अधिकार है उसमें उसका हनन हो रहा है, ये वाले अधिकार का हनन हो रहा है। यदि किसी राज्य का कोई नेता दूसरे राज्य के लोगों को अपने राज्य में काम करने से रोकता है तो ये क्या हो रहा है, ये उसके स्वतंत्रता का अधिकार जो है, है ना, या समानता का जो अधिकार है, समानता क्योंकि सब समान है ना, समानता के अधिकार का यहाँ हनन हो रहा है। ठीक है, कि कानून सरकार की नज़र में सब समान होना चाहिए। ठीक है, तो यहाँ पे आपके कौन से अधिकार का हनन हो रहा है, समानता के अधिकार का। ठीक, आप फिक्र ना करें, मैं चारों आंसर एक साथ लिख के दिखाऊँगी आपको। यहाँ तीसरा आपको दिया गया, यदि किसी जन समूह को राजस्थान में तेल, तेलुगु माध्यम का स्कूल खोलने की अनुमति नहीं दी जा रही है तो ये क्या है? ये स्वतंत्रता का अधिकार है है ना? ये स्वतंत्रता के अधिकार का हनन हो रहा है क्योंकि हम स्वतंत्र हैं कहीं पे भी कुछ भी करने के लिए। लेकिन हाँ, हमारे जो मौलिक कर्तव्य हैं कि हमारा का कुछ करने से किसी दूसरे को किसी तरह की कोई नुकसान नहीं होना चाहिए, है ना? अब यहाँ देखिए चौथा जो आपको दिया है, यदि सरकार सरकार सशस्त्र बल बलों में कार्यरत किसी अधिकारी को इसलिए पदोन्नत कर देती है क्योंकि वह अधिकारी महिला है, तो यहाँ पे आपका क्या हो रहा है? तो देखिए यहाँ पे भी जो आपका कौन सा अधिकार हनन हो रहा है जल्दी से बताएं। तो यहाँ पे भी आपका राइट टू इक्वलिटी जो हो रहा है, समानता का अधिकार, उसका हनन हो रहा है क्योंकि पुरुष और महिलाएं जो हैं वो बराबर हैं, है ना। चलिए तो अब हम लोग अगला क्वेश्चन पढ़ते हैं, इसके आंसर्स देख लेते हैं पहले। देखिए पहले में शोषण के खिलाफ आ जाएगा, शोषण के खिलाफ अधिकार, दूसरे में समानता है, तीसरे में स्वतंत्रता है, चौथे में फिर समानता है। कर लेंगे, चलिए आगे बढ़ते हैं। अब देखिए यहाँ पे आपको अगला क्वेश्चन लिखा है, नीचे दिए गए बाएं कॉलम में भारतीय संविधान के मुख्य आयामों की सूची दी गई है। यहाँ पे कुछ आयाम है, उनकी सूची दी गई है। दूसरे कॉलम में प्रत्येक आयामों के सामने लिखिए कि आपकी राय में ये आयाम क्यों महत्वपूर्ण है, यानी कि संवाद, संवाद क्यों महत्वपूर्ण है, शक्तियों का बंटवारा, शक्तियों का बंटवारा क्यों महत्वपूर्ण है, मौलिक अधिकार क्यों ज़रूरी है, है ना, और संसदीय शासन पद्धति जो है ये किस लिए महत्वपूर्ण है। तो इन सब के आंसर आपको बताने हैं। चलिए इसका आंसर देख के वीडियो फिनिश करते हैं। मैंने पहले लिखा है संवाद का इम्पोर्टेंस इसलिए कि यही एक तरीका ऐसा है जिसके द्वारा विभिन्न समूह सामान्य हितों पर सज्जा सत्ता के साझेदार करते होते हैं, यानी कि संवाद ही है जो आप सबको सत्ता का साझेदार बनाता है। ठीक है, दूसरा पॉइंट देखते हैं इसका। दूसरा पॉइंट देखिए यहाँ से लिखा है शक्तियों का जो आपका उसको काबू करना, उसको कंट्रोल करना है, इसके लिए तीन अंगों का होना बहुत ज़रूरी है। अगर ऐसा नहीं होगा तो नियंत्रण और संतुलन जो है वो बिगड़ जाएगा। ठीक है, और दूसरी चीज़ ये भी है कि सरकार एक गतिशील रूप से काम नहीं कर पाएगी। ठीक है, इसलिए सरकार का या जो आपकी शक्ति है उसको तीन स्तरों पे बटा होना भी ज़रूरी है। कर लेंगे। चलिए इसका तीसरा पॉइंट देखते हैं। तो देखिए तीसरे पॉइंट में आप लिखेंगे कि मौलिक अधिकार इसलिए ज़रूरी है ताकि अगर किसी के जो अधिकार हैं या उनके ऊपर किसी तरह का ज़ोर ज़बरदस्ती, उनके ऊपर किसी तरह की प्रेशर ना हो, इसकी रक्षा करना, उनकी स्वतंत्रता की रक्षा करना, तानाशाही से बचाना, इन सब का काम किसका है? मौलिक अधिकार का। इसलिए मौलिक अधिकार का भी हमारे जीवन में बहुत महत्व है। चलिए फोर्थ पॉइंट देखते हैं। तो देखिए अब ये आपका लास्ट पॉइंट है, इसे हम यही देख के ख़त्म करते हैं। संसद की बात करें कि ये जो है यहाँ पे लिखा है जो सभी प्रतिनिधियों से मिलकर बनती है और सरकार को नियंत्रित और मार्गदर्शित करती है। ठीक है, इसलिए इसका भी बहुत इंपॉर्टेंट है। कर लेंगे आप लोग। चलिए तो अच्छी वीडियो को हम यही खत्म करते हैं। आज की worksheet में बस इतना ही। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर करें। अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching.